नमस्कार दोस्तों सवागत आप सभी का आपके अपने चनल करेव पॉइंट पर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लेकर आएं सामने ग्यान के टोफ हेंड़ क्यूस्टन जो आपके आने वाले एक्जाम के लिए बहुत ही महतव पूर्ण रहने वाले हैं मेरे पर दोस्तों जो हम क्यूस्टन लेका हैं वो आपके एक्जाम के लिए बहुत ही महतव पूर्ण रहने वाले हैं तो इस वीडियो को बगैर स्कूर पूरा लास्ट लगाईए अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को फड़ावर सब्सक्राइब कीजिए और बैल क्यूस्टन है दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था तो देखी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था मूल संकर ओप्शन बी यहां पर राइट आंशर होगा अगला क्यूस्टन है आरे समाज को किसने भारती सांती का जनम दाता कहा था तो देखी किसने कहा था आतिका आयोजन कहां हुआ है था देखिए कहां पर हुआ था सही आंशर होगा पार्टली पुत्र ओप्शन C आपका सही आंशर हो जाएगा नेक्स देखिए शोले महाजन्य पदों की सूची किसमे सम्मेलित हैं? देखिए किसमे सम्मेलित हैं? सही आंशर होगा अंगूतर निकाए, ओप्शन ए आपका सही हो जाएगा नेक्स देखिए राज्य सभाक की पर्तम महिला महा सचीव कौन थी? सही आंशर होगा B.S. रामादेवी, ओप्शन D. आपका सही हो जाएगा अगला क्यूशन है दूर दर्सन द्वारा प्रायोचित पहला दारावाइक सेरियल कौन सा था? सही आंशर होगा हम लोग ओप्शन C नेक्स देखिए 1857 की विद्रोकिस में ब्रेटिश पर्दान मंत्री कौन था? सही आंशर होगा लोड पॉम्सिटरन ओप्शन B आपका सही हो जाएगा अगला क्यूशन है सूरिय हमारे सोर मंदल का केंदर है इसे किसी ने पर्ति पादित क्या था? सही आंशर होगा कोपरनिक्स ओप्शन A कोपरनिक्स की दवारा का गया है सोरिय हमारे सोर मंदल का केंदर है अगला क्यूशन है नियून्तम नगरी करत राज्य कौन सा है? सही आंशर होगा हमाचल पर्दिश ओप्शन B आपका राइट हो जाएगा नेक्स देखी बारत में नहरों का सबसे बड़ा जाल निर्मान के लिए कौन विख्या थे? सही आंशर होगा फिरोज सा तुगला नहरों का सबसे बड़ा जाल निर्मान जो है वो फिरोज सा तुगला क्लिक के दवारा क्या गया था? option D आपका सही रहेगा next देखिए विद्रोही कवी किसको कहा जाते है सही आंशर होगा काजी नजरूल इसलाम को किसको कह गया है काजी नजरूल इसलाम को विद्रोही कवी के नाम से पुकारा गया है option A आपका सही होगा next देखिए भारत का मैक्या वेली किसे कहा जाता है छाण एक को Option B आपका सही होगा अगला क्योशन है भारत में सरवादिक सुद्जरण सिक्के किसने पर्चलित किये किसने किये थी कुषान वनसने Option C आपका सुझेगा Next देखी भूमी देने की सामन्ती पर्था किसने प्रार्म की किसने की थी हर्ष वर्दन सामन्ती पर्था को ठीक है सरवात किसने की थी हर्ष वर्दन option A आपका सही होगा next देखी अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक ने किया प्लेज वीडियो को लाइक करिए, सेर करिए, अपने फ्रेंट से आथ, राजतव सिधान्त किस्ता आपना करने वाला पहला सासक कोन था, कोन था, बलबन, राजतव सिधान्त किस्ता आपना करने वाला पहला सासक था, बलबन, उप्शन D आपका सही होगा, नेक्स देखिए, विक्टोरिया जल परपात का समंद किस नदी से हैं। सही आंसुरों का जांबे जी नदी, option A. Next देखी, भारत के एक अरव्य सीसु का नाम क्या है? तो क्या नाम है? आस्था. Option B आपका सही हो जाएगा, भारत के एक अरव्य सीसु का नाम क्या है? आस्था. Next देखी, पोर्ट बलेयर कहां पर स्थित है? पोर्ट बलेयर कहां स्थित है? देखीएगा, दक्सिन अंडमान में, option C आपका सही होगा. अगला क्यूशन है, गुरू मुखी लिपी किस गुरू ने विक्षित की थी? तो सही आंशर का, गुरू अंगद ने. ठीक है, गुरू मुखी लिपी जो है, वो गुरू अंगद के दिवारा विक्षित की गई थी, option D आपका right होगा. नेक्स देखी, भारती संग के अंतरगत किस राज्य को मिलाने का अधिकार किसको प्राप्त है, किसी भी राज्य को मिलाने का भारत के अंदर किसको प्राप्त है ये अधिकार, तो देखी, किसको संसद को, option D आपका सेज़ेगा, किसी भी राज्य को भारती संग के अंतरगत सामिल करना संसद को अधिकार प्राप्त है नेक्स देखिए किंदर राज्ये संबंध किस अनुशुचि के अंदर वर्णित है तो देखिए सही अंसर क्या होगा इसका सात्वी अनुशुचि के अंदर वर्णित है option B आपका सही हो जाएगा नेक्स देखिए धर्म की संथता से संब्दित अनुचेद कौन सा है अनुचेद 25 आर्टिकल 25 जो है वो धर्म की संथता से संब्दित है option c आपका साही होगा next देखी अमीर खुश्रोकिन दो भासाओं का विद्वान था तो देखे साही आंसरोगा हिंदी और फार्सी option d आपके right आंसरोगा की थी तो देखी कब प्राप्त की थी 712 इस्वी में उप्शन C आपका सही आंशर जाएगा मुहमद मिर्ण कासिम ने सिंद पर विजय प्राप्त कर ले थी 712 इस्वी में अगला क्यूश्चन है अर्जून प्रुषकार जीतने वाली पर्थम भारती महिला कौन थी ती सही आं सही आंशर होगा सलिम दुरानी ओप्शन A आपका सही होजाएगा सलिम दुरानी जो है पहले भारती क्रिकेटर जिनने अर्जून प्रुषकार जीता था अगला क्यूश्चन है डेट लोकेस थाल ओप्शन C आपका सही होजाएगा नेक्स देखी चमतकारी सचेन पूस्टक के लेकर कौन है कौन है कौन है लोकेस थाल ओप्शन सी आपका सही हो जाएगा नेक्स देखी मैसूर एक्सप्रेस किस क्रिकेट खिलारी को कहा जाता है तो देखिए मैसूर एक्सप्रेस किस क्रिकेट खिलारी को कहा जाता है सही आंशुर का स्रीनात option D आपका है सही होजेगा स्रीनात को क्या कहा गया है मैसूर एक्सप्रेस इनका उपनाम दिया गया है अगला question है, बंकर सबद किस खेल से सम्बनित है, बंकर सबद किस खेल से सम्बनित है, पोलो से, option C आपका सही होगा, अगला question है, भारत में मुगल सत्ता की स्थापना किस लडाई के बाद हुई थी, तो देखें, किस लडाई के बाद, पानिपत की पहले लडाई के बाद, option A आपका सही अंसर होगा, पानिपत की पहले लड़ाई के बाद, भारत में मुगल स्थाप, स्थापित की गी थी, option A, सही होगा, next देखी, जहांगिर के दरबार में, जेम्स पर्थम का राजदूद कौन था, कौन था, सर टोमश्रों जो है, जहांगिर के दरबार में, जेम्स पर्थम के राजदूद बनकर आये थे, option A, आपका सही होगा, सर टोमश्रों, next देखीए का, इसलाम का सबसे बड़ा सत्रू, किसे कहा जाता है, इसलाम का सबसे बड़ा सत्रू, किसको कहा जाता है, औरंग जेब ने बीजापूर पर कब विजय कब प्राप्त की थी, 1686 में, option C, आपका सही हो जाएगा, अगला क्यूश्रों है, किस मुगल समराट के साथ संकाल में, उपने सदका फार्षी में अनुवाद हुआ था, तो देखी, किस के काल में, option C आपका सही हो जाएगा, सहाजा के काल में, उपने सदों का फार्षी में अनुवाद किया गया था, और ये कौन थे, मुगल समराट थे, आपको पता होना चाहिए, अगला क्यूश्रों है, जिमनास्टिक खेल में, पर तेक पक्स में कितने खिलाड़े होते हैं, सही आंशरों का 8, option C आपका सही हो जाएगा, next देखी, Air Force Flying College कहां पर स्थिते हैं, Air Force Flying College कहां पर देखी, जोधपूर में, option B आपका सही आंशरों का जोधपूर, next देखी, केंदरिये परियावर्ण Engineering अनुसंधान सनस्तान कहां है, केंदरिये परियावर्ण Engineering अनुसंधान सनस्तान जोई, वो स्थिते हैं, नागपूर में, option A आपका सही होगा, next देखी, दिल्ली का पर्थम सुल्तान कोन था, जिसने दक्षिन भारत को प्राजित करने का प्रियास किया, दिल्ली का पर्थम सुल्तान कोन था, जिसने दक्षिन भारत को प्राजित करने का प्रियास किया, कोन था, सही आंशरों का अलाउदिन खिल्जी, option D आपका सही रहेगा, next देखी, बोटिक वादी दर्शन के परवर्तक कून थे? चारवा option A आपका सही रहेगा अगला question है व्यास नदी का प्राचिन नाम क्या था? option c सही आणशर होगा next देखे सिरी नगर की स्थापना किस ने की थी? किस ने की थी? असोक ने राजा असोग के दवारा सिरिनगर की स्थापना की गई option A आपका सही होगा अगर आपने friends अभी तक वीडियो को लाइक ने किया तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए जो भी नए है चैनल को सबस्क्राइब करिए share करना बिल्कुल न भूलेगा facebook, whatsapp, telegram पर जल्दी से share कर दीजे ताकि और बच्चे इस वीडियो का फायदा उठास के आप सभी के सही होग से देखिए अगला क्यूशन विक्रमा दित्य के बाद गद्धी पर कोन बैठा था कोन? कुमार गुप्त पर्थम option B आपका सही हो जाएगा next, देखिए would dispatch को option D आपका सही हो जाएगा देखिए अगला क्यूशन है गदर पार्टी कि स्थापना कब हुई थी? गदर पार्टी कि स्थापना हुई थी कब? देखिएगा 1913 में айтесь option D आपका सही हो जाएगा 1913 में गदर पार्टी की स्थापना की गई अगला क्यूश्यन है साबर मती आसरम की स्थापना कब की गई साबर मती आसरम की स्थापना की गई थी कब 1916 में ओप्शन C आपका से होजएगा 1916 में साबर मती आसरम की स्थापना की गई अगला क्यूश्यन है गांधी जी ने साबरमती से दांडी की जात्रा कितने समर्थकों के साथ की तो देखिए सही आंशुर का 78 ओप्शन D आपका सही हो जाएगा 38 समर्थकों के साथ गांधी जी ने साबरमती से दांडी की जात्रा जो है वो की थी option D यहाँ पी राइटर जाएगा next देखते हैं गला क्यूशन सब्त वर्सिय यूद का प्रारम कब हुआ था तो देखिए कब हुआ था सही हो जाएगा 1756 option A आपका सही होगा सब्त वर्सिय यूद के प्रारम जो है वो हुआ था 1756 में next देखिए option A बाबर आपका सही होगा अगला question है पूरव का मोती किसे कहा जते है? पूरव का मोती किसे कहा जते है? किसको सिरिलंका को option D आपका सहयोगा next देखी शूंडा गर्थ किस महासागर में स्थित है? शूंडा गर्थ किस महासागर में स्थित है? हिंद महासागर में Option A आपका सह्योगा हिंद महासागर अगला क्यूशन है रोजगार गारंटी योजना का परारम कब से किया गया? रोजगार गारंटी योजना का परारम कब से किया गया? 2 फरवरी 2006 Option C आपका सह्योगा 2 फरवरी 2006 Next देखिए वर्मी कल्चर किसे समंदित है? वर्मी कल्चर किसे सम्मनीत है केच्वा पालन से option C आपका सही होज़ेगा केच्वा पालन अगला question है पॉन रूप से देश का पहला भारती बैंक कोन सा था यह important question आचुका है आप लोगों के लिए जो banking की तियारी कर रहे हैं उनके लिए अच्छा question है शे पॉन रूप से देश का पहला भारती बैंक कोन सा था PNP पंजाब नेशनल बैंक जो है पॉन रूप से भारत का पहला बैंक था option D आपका सही होज़ेगा PNP Punjab नेशनल बैंक next देखिए नेट्राज मंदिर कहां से थी थे थे त्राज मंदिर कहा पर हैं, देखिए, चेन नहीं के अंदर, उप्शन D आपका सेवज़ेगा चेन नहीं, अगला क्यूशन है, अमेरिका कब सवतंतर हुआ था, अमेरिका कब सवतंतर हुआ था, सही आंसरों का सत्रजों, शेतर में उप्शन B आपका सही हो जाएगा, नेक्स क्यूशन है, डिवाइन कोमेडी के रचनाकार कौन है, डिवाइन कोमेडी के रचनाकार कौन है, दांक दे, उप्शन C आपका सही आंसर होगा, अगला क्यूशन है, ओक्सपोर्ड विश्व विधाले की स्थापना कब हुई थी, ओक्सपोर्ड विश्व विधाले की अंसर होगा. नेश्ट देखिए जिन्दा पिर के रूप में कौन विख्या था? जिन्दा पिर के रूप में कौन विख्या था? ओरंजेब Option डिया आपका से ज़ेगा ओरंजेब अगला क्यूशन है यात्री कर किसने बंद करवाया था? यात्री कर किसी ने बंद करवाय था? देखी फ्रेंट्स ये करवाय था अकबर ने, option A आपका सही हो जाएगा, ठीक है? हिंदू से याद रख कर लिया जाता मुसलमानों से याद रख कर लिया जाता था तो वो कर जोता था, यात्री कर बोलते थे उसको और वो बंद कर था, अकबर ने next, देखी लिंगायत संपर्दाय के संस्थापक कौन थे? लिंगायत संपर्दाय के संस्थापक कौन थे? बासव, option B आपका सही हो जाएगा, बासव याँ पे right answer, next देखते है गला क्यूशन अगला क्यूशन है विश्व की पर्थम महिला राष्टपती कौन थी? विश्व की पर्थम महिला राष्टपती कौन थी? तो देखे इसका सही हो जाएगा मारिया इसाबेल पेरोण option C आपका सही हो जाएगा, मारिया इसाबेल पेरोण जो है, विश्व की पहली महिला राष्टपती थी? अगला क्यूशन है अगला क्यूशन देखी राष्टी जंडा अपनाने वाला पर्थम देश कौन सा है? तो देखी कौन सा है? इसका सही आंसर हो जाएगा, डेनमार्ट ठीक है, डेनमार्ट जो है राष्टी जंडा अपनाने वाला पहला देश बना था option ब्यापका सही हो जाएगा अगला क्यूशन है हर्गोविंद खुराना को किस वर्ष नोबेल पुरुषकार मिला था? तो देखी किस वर्ष इसका सही आंसर हो जाएगा 1968 में option C आपका सही हो जाएगा, ठीक है हर्गोविंद खुराना को नोबेल पुरुषकार दिया गया था 1968 में next देखीए विश्व का फुटबोल जीतने वाला पर्थम देश कौन सा है? कौन सा है? सही आंसर होगा, उर्गवे option D आपका सही हो जाएगा अगला क्यूशन देखीगा, फ्रेंट्स अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए जो साथी नया है चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब जिरू कर लेजिएगा अगला क्यूशन देखीए सभी विश्व का फुटबॉल परतियुकता में भाग लेने वाला एक मातर देश कोन सा है सभी विश्व का फुटबॉल परतियुकता में भाग लेने वाला एक मातर देश है कोन सा? ब्राजिल option C आपका सही होगा next देखीए Daxin का Britain किसे कहा जाते है अमेरिका देश का सबसे सुखा पर्दिश है इसका नाम दिया गया है ओप्रसण D आपका सही होगा next देखिए bullfighting किस देश का राश्टी खेल है तो देखिए किस देश का है सपेन देश का option C आपका सीवजए गा bullfighting एक game है जिसमें राश्टी खेल जो है एक राश्टी खेल है सपेन देश का ठीक है याद रखिए next देखिए अगला question है सिक्ष्या को अनिवारिय बनाने वाला पहला देश को चा है, सिक्ष्या को अनिवारिय बनाने वाला देश है पर्श्चा, option A आपका सही होगा, अगला question, भारत में पर्थम नियमित जन्गनना किस्ने करवाई थी, तो देखिने इसका सही आश्र होगा, लौर्ड रिपन, ओप Option A, Sir Charles R. आपका सही आंशर होगा. Next, देखी, BCCI की स्थापना कब हुई थी? BCCI की स्थापना कब हुई थी? सही आंशर होगा, 1928. 1928 में BCCI की स्थापना की गी थी? Option B, आपका सही होगा. Next, देखी, पहला विश्व कब फुटबॉल कब खेला गया था? देखी, कब खेला गया था? सही आंशर होजाएगा, 1930 में. देखी, 1930 में पहला विश्व कब फुटबॉल खेला गया था. Option C, सही आंशर होगा. अगला क्यूशन, हिमाले मुख्य रूप से कितने समानांतर स्रेणिय में विभकते हैं? सही आंशर होगा, 3. Option A, आपका सही होजाएगा. अगला क्यूशन है. भारत का पर्थम ग्रवनर जर्रल कौन था? तो देखी, कौन था? सही आंशर होगा, Lord William Bentick. ठीक है, भारत के पहले ग्रवनर जर्रल थे, Lord William Bentick. Option C, आपका सही होजाएगा. Next, देखी. पर्थम ग्रवनर जर्रल कौन हुआ है? तो देखी, कौन थे? सही आंशर होगा, Warren Hastings. ठीक है, कंपनी के दिन थे, और पहले ग्रवनर जर्रल थे, Warren Hastings. Option A, आपका सही होगा. अगला क्यूस्टन है, इरान का नेपोलिन किसे कहा जाता है? इरान का नेपोलिन कहा गया है नादिर्शा को. Option B, आपका सही होगा, नादिर्शा. अगला क्यूस्टन है, भारत का नागरिक मूल अधिकार का हनन होने पर किस अनुछेद के तहट सर्वोच नैले में अपील कर सकता है? ठीक है, मूल अधिकारों का हनन होने पर, आर्टिकल 32 के तहट अपील कर सकता है सर्वोच नैले में. नेक्स देखी, भारत का नागरिक मूल अधिकार का हनन होने पर, ये रिपीट हो रहा है फ्रेंज, तो इसका क्यूस्टन का वही आँसर होगा, ठीक है, तो अगला क्यूस्टन ही तरफ चलते हैं, देखी, भारत का सबसी बड़ा गिर्जागर कों सा है? भारत का सबसी गलनांग लगभग कितना होता है तो सेलंसियस Ora सिर्वादिक कोलिस्टोल बनाने वस्थान कोन शाय कुझसा कुग यकृत अगला question है, राष्ट्रिये आपात किसमें किस अनुचेद में दी गई सो नरता स्माप्त हो जाती है, तो देखिए, सही answer होगा, अनुचेद 19, option C आपका, सही हो जाएगा, next है, अगला question देखिएगा, नाटो की स्थापना कब की गई थी, तो देखिए, नाटो की स्थापना होई थी 4 अप्रेल, 1949, ठीक है, 4 अप्रेल, 1949 में नाटो की स्थापना की गई, option A आपका, सही होगा, next देखिए, देश का पहला, विदुद सन्यांतर की स्थापना कब होई थी, देश के पहले विदुद सन्यांतर की स्थापना होई थी, कब, 1979 में, option D आपका, सही जगा, 1969, अगला question दक्षिन भारत की सबसे उची चोटी कोंसी है, कोंसी है, अनाई मुदी, option A आपका सही होगा, अनाई मुदी आपके, right answer, गला question देखिएगा, बिना ताज का बातचा किसे कहा जाता है, बहुत अच्छा कि उसने सही answer होगा, सुरेंदरनाथ बनर जी को, ठीक है, बिना ताज का बातचा का गया है, option C आपका सही होगा, सुरेंदरनाथ बनर जी, next देखिए, कोलकता सुप्रीम कोर्ट की स्तापना कब हुई थी, कोलकता सुप्रीम कोर्ट की स्तापना हुई थी, 1764 में, option A आपका सही होगा, अगला question, पोंग बांध किस नदी पर सिती थे, पोंग बां रावी नदी पर, option B आपका सही होगा, रावी नदी, अगला question है, माप तोल की दस्मलोव प्रणाली किस देश की देन है, माप तोल की दस्मलोव प्रणाली जो है, वो देन है, फ्रांस की, option D आपका सही होगा, फ्रांस, next देखिए, विश्व में स्रव पर्थम आर्थिक न योजन की शुरुवाद किस देश से की गई थी? सोवियत रूस से. ओप्शन ए आपका से हुआ सोवियत रूस. आज का आखरी क्यूशन पर्थम वित आयो का गठन कब किया गया? पर्थम वित आयो का गठन देखिए, कब किया गया था? 1901, 1951 में किया गया. ओप्शन भी आपका से हुजए का, 1901 में पर्थम वित आयो का गठन किया गया था? तो क्यूशन कंप्लेट रूस के हैं, I hope आपको क्यूशन अचल लगए हों, तो प्लीज वीडियो को लाइक जिरू करेंगे, एक एक लाइक आपका इंपोर्टेंट है, आपके एक लाइक से आपकर 10 बचों तक भी वीडियो पहुचेगी, वो भी यहाँ पर जोड़ सकेंगे, और अपने एक जाम की अच्छे से तियारी कर सकेंगे, तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जिरू करेंगे, और जो भी नया है चैनल को सब्सक्राइब जिरू करेंजीगा, सब्सक्राइब करने के बाद में बैल आइकन को उन करना बिर्कुल न भूली, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक गुडबाई, टेक के यार, जैहिंद, जैभारत, बंदे मात्रव,